हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस SAINIK SAMACHAR चैनल में। दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे सभी पूर्व सैनिकों और केंद्रीय कर्मचारियों के लिए दोस्तों तीन से चार इंपॉर्टेंट अपडेट्स के बारे में। दोस्तों जो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो है आपका 8वां वेतन आयोग को लेकर। और दोस्तों 8वें वेतन आयोग को दोस्तों 1 फरवरी 2025 से लागू करने के लिए पूरा कोशिश की जा रही है और इसके लिए ऑलरेडी जो जॉइंट काउंसिल है उनकी तरफ से दो लेटर जा चुके हैं। और सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों ये है कि इसमें जो Fitment Factor है उसका जो है अभी तक उसके ऊपर प्रॉपर जो है डिसीज़न नहीं हो पा रहा कि Fitment Factor कितना होना चाहिए। अभी तक 1.92, 2.86, 2.88, 1.88, कहीं ना कहीं दोस्तों Fitment Factor ही मेन रीज़न रहेगा जो कि आपका जो है सैलरी में कितनी बढ़ोतरी होती है। और सबसे बड़ी चीज़ दोस्तों ये है कि ये जो सैलरी का कैलकुलेशन भी है वो आपका जो 2026 के में जो आपका डी ए डी आर होगा, और अगर अभी की जो रन रेट से जिस तरीके से डीए में बढ़ोतरी हो रही है, डीआर में बढ़ोतरी हो रही है, उस हिसाब से दोस्तों बहुत आराम से जो है ये जो 53% है वो 2026 में जो है 63% डी ए डी आर हो जाएगा। और अगर minimum to minimum one, uh, Fitment Factor 1.88 भी करते हैं फिर भी जो है जो सैलरी में ज़बरदस्त उछाल होने वाला है। और उस टाइम पे जो है 63% लगभग लगभग जो है डीए के हिसाब से जो है कैलकुलेशन होगा। और एक तरफ से जो है डीए को जो है बेसिक में मर्ज करने के लिए भी जो है डिस्कशन चल रहा है। तो दोस्तों दिसंबर का महीना जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि दिसंबर के महीने में पूरी क्लैरिटी आ जाएगी। और कहीं ना कहीं ये बहुत ज़रूरी है कि जो फरवरी यानी कि जनवरी 2025 यानी कि 25 जनवरी तक जो वैसे भी अल्टीमेटम दिया गया है, अब उसको जो है किसी तरीके से उसको कंप्लीट करने के लिए जो इस महीने की जो मीटिंग होगी वो बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेगी। तो दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा देखना कि अभी एट्थ पे कमीशन पे क्या चल रहा है। और इस टाइम पे O R O P three का भी सबको एरियर मिल गया, O R O P three के हिसाब से भी सैलरी में बढ़ोतरी हो चुकी है। तो जो मेन अब पॉइंट रह गया जहाँ पे सभी केंद्रीय कर्मचारी संगठन जिस पे फोकस कर रहे हैं वो है आपका 8वां वेतन आयोग और प्लस जो भी कैलकुलेशंस आ रही हैं दोस्तों, कोई भी जो कैलकुलेशन है वो आपको सरकार के जो ऑफिशियल की तरफ से नहीं आ रहे, ये सब के सब जो है जो सीनियर पीपल है वो लोग बना के देते हैं। और कहीं ना कहीं अगर हम बात करें 63% डीए के साथ तो 63 परसेंट डी के साथ सिनेरियो कुछ और होगा जब 2026 में सैलरी का होगा। और अगर सरकार आठवें वेतन आयोग को जो है लागू करने के लिए मान जाती है, उसमें भी फ़ायदा है, क्योंकि अगर वो डिले होता है तो उस टाइम से तक का एरियर भी मिलता है। तो सबसे पहला जो काम है, जो कोशिश की जा रही है, वो ये कहा जा रहा है कि जल्द से जल्द जो है इसका भुगतान शुरू हो और जल्द से जल्द सरकार इसके ऊपर जो है कोई फैसला सुनाए कि कब से लाना है, क्या-क्या सरकार का जो है क्या प्लान ऑफ एक्शन है। उसके बाद से दोस्तों जो ये Fitment Factor है, ये सब जो है सेकेंडरी पार्ट है। दोस्तों बात करते हैं इसके अलावा एक और अपडेट की जो कि आपका फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस से रिलेटेड है। दोस्तों और चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, जिससे आने वाली हर वीडियो का अपडेट आपको मिलता रहे, और साथ ही साथ बेल आइकन ज़रूर दबाएं। दोस्तों एक और बहुत बड़ा मुद्दा है वो पूर्व सैनिकों का, वो है आपका फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस को लेकर। दोस्तों फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस बहुत टाइम से इसके ऊपर एक तरीके से स्ट्रगल चल रहा है कि जो पूर्व सैनिकों को fixed additional fixed medical allowance मिलता है पर मंथ, वो काफ़ी कम है, और उसको बढ़ा के जो है पहले पाँच हज़ार बोला गया था, डेटा भी मंगाया गया था, लेकिन दोस्तों आप समझ सकते हैं कि यहाँ पे छोटी सी भी कोई सैलरी में बढ़ोतरी या पेंशन में बढ़ोतरी होती है तो फाइनेंस डिपार्टमेंट पे जाकर अटक जाता है। तो पाँच हज़ार वाला केस तो नहीं बन पाया। अब एक बार फिर से चर्चा हो रही है कि जो फिक्स्ड मेडिकल अलाउंस है वो हज़ार से बढ़ाकर तीन हज़ार किया जाए, कुछ तो जो पूर्व सैनिक हैं उनको इसकी राहत दी जाए। और ऑलरेडी दोस्तों इसके ऊपर भी डाटा एकत्रित किया जा रहा है, क्योंकि ECHS का कार्ड होने के बावजूद अगर आप ECHS की फैसिलिटीज़ नहीं ले पा रहे तो उससे आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला। इसलिए ज़रूरी है कि आप जो है जिन लोगों को ECHS की फैसिलिटीज़ नहीं मिल पा रही है, अपार्ट कि भाई उन्होंने कार्ड ले भी रखा है और उनके पास वो पॉलीक्लिनिक की सुविधा नहीं है, हालांकि ECHS लगातार अपने पॉलीक्लिनिक को बढ़ाई जा रही है, बट स्टिल जिन लोगों के पास ECHS का कार्ड होने के बाद से उनको ये फैसिलिटी नहीं मिल रही, उनके पास ये ऑप्शन है कि वो जो है FMA में कन्वर्ट हो जाए और FMA लेना शुरू कर दें। उस केस में दोस्तों जब वो FMA में लेना चाहते हैं तो जो रकम है वो बहुत कम है, और जो ECHS का कंपेयर करें तो कहीं पे भी उसके आसपास भी नहीं स्टैंड करती। इसीलिए दोस्तों इसको अब तीन हज़ार रुपये करने की बात की जा रही है। इसके रिक्वेस्ट भी भेजी गई है, डाटा भी इकट्ठा हो रहा है। ऑलरेडी हमने बताया कि पाँच हज़ार के लिए भी डाटा इकट्ठा किया गया था, बट तीन हज़ार कम है तो उसमें ज़्यादा उम्मीद लग रही है कि सरकार इसको तीन हज़ार का जो है भुगतान कर सकती है। दोस्तों ये थे आज के दो इंपॉर्टेंट अपडेट। अगर वीडियो पसंद आए तो उसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching this video.